प्रिशा प्रिशा से जो असल में प्रिशा नहीं बल्कि महिमा होगी रुदराक्ष महिमा को प्रिशा समझ कर पीछे से पकड़ लेगा और उसे हक करते हुए रोमेंस शुरू कर देगा महिमा रुद्राक्ष को जोरदार धक्का देगी और बताएगी कि मैं प्रशा नहीं हूँ ये बात देखकर रुद्राक्ष बहुत जादा हैरान हो जाता है और कुछ घंटे पहरी की कहानी शुरू होती है यहाँ पर आज़ात के एपिसोड में आप देखेंगे कि साराश जैसे ही महिमा के पास से सोकर उठेगा उसे बहुत बड़ा शौक लगेगा वो चीक तर चलाता हुआ नजर आएगा और महिमा से गुसे में बात करते हुए कहेगा कि आप समझती क्यों नहीं है कि मैं आपका बेटा नहीं हूँ क्यों मेरे आसपास आप बार बार आ जाती है ये कहकर प्रिशा की एपसिंसी में महिमा से बहुत ज़्यादा रूडली बहेव करेगा सारांश और सब कुछ अपने दिल की बात कहे कर उस रूम से कहीं और चला जाएगा दूसरे रूम में आप देखेंगे कि रुद्राक्ष और प्रिशा बहुत ही ज़्यादा कोजी मोमन्ट में एक दूसरे के साथ बाहू में बाहें डाल कर सो रहे होंगे तब ही वहाँ पर अचानक से सारांश की एंट्री होगी और वो उन दोनों के बीच में कूट कर उन दोनों के पास लेट जाएगा जैसे ही सारांश उन दोनों के बीच में लेटेगा यहां पर प्रिशा उससे पूछेगी कि क्या हुआ करना तो मितनी जल्दी क्यों जग गए तो सारांश अपने दिल की बात बताते हुए प्रिशा से शिकायत करेगा और कहेगा कि मॉम आपको पता है ना कि मैं आपको रोज सुबा उठकर के देखना चाहता हूँ तो आप मेरे से दूर क्यों जाती हो आपको अच्छे से पता है कि महिम आपका मुझे नहीं पसंद फिर भी आप मुझे उनके आसपास क्यों छोड़ जाती हो और भी ऐसी धेर सारी बातें सारांश प्रिशा से कम्प्लेनिंग वे में कहता हुआ नजर आएगा जैसे देखकर प्रुद्र और प्रिशा उसे काम डा हम तीनों के लावा और कोई भी हमारे बीच में नहीं आ सकता यह बात सुनते हुए रुद्राक्ष पी सारांश की बात माल लेता है और उससे प्रॉमिस करता है कि हम हमेशा एक दूसरे के साथ रहेंगे अगली सुबह आप देखेंगे कि जैसे ही यहां पर रुद्राक्ष और प्रिशा से मिलने के लिए जी-पिएस सोचेगा यहां पर पहले वो वसुदा से बात करेगा आपस में बात चीत करते में महिमा का सपोर्ट करते हुई वसुदा आएगी नजर और वो के अपने हस्बन जी-पिएस से कहेगी कि महिमा ने काफी कुछ सहा है इतने दिनों म और उसे प्रिशा के पास रहे कर सारे सुख सुविदा उठाने का पूरा पूरा मौका मिलना चाहिए यह बास सुनकर GPS गुस्से में कहता है कि हमारी प्रिशा ने भी काफी जादा परिशानिया देखी है उठाई है लेकिन मुझे नहीं लगता कि महिमा का इस समय खुराना हाउस में रहना बेकुल भी ठीक है यहां पर गुस्से में प्रिशा की मा ये कहती हुई अपने हस्बंड से आएगी रज़र कि तुम्हें प्रिशा के लावा कुछ और दिखता भी है कि नहीं महिमा कितनी तक्लीफ कितनी परिशानियों से गुजर रही है यहां पर दोनों बेटियों के लिए हो जाएगी इन दोनों की आपस में फाइट शुरू जिसके बाद आप देखेंगे कि कोई भी सल्यूशन नहीं निकलेगा और एट लास जी पिएस वहां से डिसकुर्शन में से उठका चले जाएंगे दूसरी और खुराना हाउस में आप सब देखेंगे कि रुदराक्ष और सारांश अपनी क्लासेस के लिए तयार हो रहे होंगे अपनी आप जहां पर सारांश को तयार कर रही होगी प्रिशा और रुद्राक्ष उसे अपने पास बुलाने के लिए उसे शू लेज बानने के लिए रिक्वेस्ट करेगा एक तरफ है प्रिशा का सारांश और दूसरी तरफ है उसका हस्बन डुद्राक्ष और दोनों को ही तयार करने में बिचारी प्रिशा की बैंट बचाएगी इन दोनों के बीच में महिमा की एंट्री होगी इस रूम में जो दूर खड़ी हुई सारांश को देख रही होगी कि कितने प्यार से प्रिशा उसके बेटे को तैयार कर रही है प्रिशा जैसे ही महिमा को देखेगी वो उसे अंदर आने के लिए कहेगी प्रिशा चान बूचकर महिमा को अंदर बुलाएगी और सारांश के बाल ठीक करने के लिए उसके पास उसे छोड़ देगी दूसरी तरफ सारांश को छोड़ करके रुद्राक्ष के शूलेज बांदेगी और उन दोनों को ही देखने लगेगी सारांश के तरफ से अपना ध्यान हटाने के लिए रुद्राक्ष उसे सीटी मार के अपनी तरफ दिखवाएगा और कहेगा कि तुम कहां देख रही हो मैं तो यहां हूँ और कितनी अजीब बात है एक बच्चे का बाप हो गया हूँ लेकिन मुझे सूले लेकिन मुझे अभी तक शूलेज बानना नहीं आथा इस बात में प्रिशा रुद्राक्ष को डाटे गी और फिर से सारांश और महिमा की तरफ देखने लगेगी कि वो कैसे एक दूसरे के साथ बहेव कर रही है लेकिन सारांश को प्रिशा की ये बात वेकुल समझ नहीं आएगी कि उसने उसके बाल क्यों नहीं बनाया और महिमा के पास उससे क्यों छोड़ दिया ये बात देखते हुए सारांश मू बनाएगा और प्रिशा को गुस्से से देखेगा लेकिन यहाँ पर रुद्राक्ष प्रिशा को परिशा को परिशान करना नहीं करेगा वंद और वो कहेगा कि तुम्हारा ध्यान उधर है तुमने शूलेज एकदम गलत बांदे है लिए वो दिन आता है जब प्रिशा और रुद्राक्ष महिमा को अच्छे साइकेट्रिस के पास ले जाते हैं जहाँ पर डॉक्टर उसके बीमारी के बारे में प्रिशा और रुद्राक्ष को सब कुछ बताता है डॉक्टर से मिलने के बाद जैसे ही ये तीनों घर वापस आते हैं यहाँ पर प्रिशा गेम खेलने के प्लानिंग करती है और सोचती है कि क्यों ना सारांश को महिमा के करीब करने के लिए कोई ऐसा गेम खेला जाए जिसमें इन दोनों की involvement जादा हुए इसलिए वो बोर्ट बनाने की सोचती है और वो बात रूम में ले जाकर प्रिशा सारांश और महिमा के साथ बोर्ट का गेम खेलती है जिसमें दुद्राक्ष के अप्सेंसी में सारांश और महिमा की काफी अच्छी बॉंडिंग आप सबको आज रात के अपिसोड में देखने के लिए मिलने वाली है दूसरी तरफ आप देखेंगे कि जैसे ही सारांश पानी में महिमा और प्रिशा के ऊपर पानी फेक रहा होगा बोट से खेलते हुए यहाँ पर महिमा के सारे कपड़े खराब हो जाएंगे और वो अपने रूम में जाकर अपने अटेची से कपड़े निकालने लगेगी लेकिन महिमा के अटेची खुलने का नाम नहीं लेगी जिसे देखते हुए प्रिशा महिमा को ओफर करती है और कहती है कि आप मेरे कपड़े पहन लीजिए जब तक आपका अटेची नहीं खुल रहा और इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है पहले तो महिमा बहुत मना करती है लेकिन प्रिशा के इंसर्स करने में फाइनली वो मान जाती है और महिमा के कपड़ों की जगा वो प्रिशा के कपड़े पहनने लती है जैसे रुद्राक्ष अपनी क्लासेस खतम करके आता है अपने रूम में वो सोचता है कि सामने प्रिशा खड़ी है लेकिन प्रिशा के कपड़ों में वो महिमा खड़ी होती है जिसे वो पीछे से जाकर हग कर लेता है जैसे ही महिमा को महसूस होता है कि रुद्राक्ष जो पीछे से अपनी बाहों में जकर लिया है वो उसे जोर से धक्का देती है और कहती है कि यह प्रिशा नहीं मैं हूँ मैंने उसके कपड़े पहन लिये थे और ये सारा सीन देख रहा होता है GPS क्योंकि वो प्रिशा और महिमा से मिलने आया होता है और यहीं हो जाएगा आज रात के एपिसोट का एंड जिसमें ये टेंशन हो जाएगी GPS को कि अगर महिमा रुद्राक्ष और प्रिशा के जिंदगी में रही तो कहीं आने वाले टाइम में इन दोनों के जिंदगी तबाह न हो जाए अब ऐसे में क्या होगा GPS का फैसला क्या लेगी प्रिशा डिसिजन ये सारे इंसीडन्स देखने के बाद ये सब कुछ आपको देखने के लिए मिलेगा आज रात के एपिसोट में कर दो, ल tee कर दो, दो हो जाए